Hello friends, welcome back to my channel. आज मैंने बनाई है chane dal ke pakore. बेसन के पकौड़े तो हम सभी खाते ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा अलग डिफरेंट मैंने chane dal ke pakore बनाए हैं। आप शाम के नाश्ते में आप इस तरह से बना के एक बार जरूर ट्राई करें और बहुत मज़ा आने वाला है। इसे हरी वाली चटनी और सॉस के साथ खाएं। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाएं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Sandhya. Welcome to my channel. अगर मेरी बनाई गई recipe आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ like, share और मेरे channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए देखते हैं आज की recipe. पकौड़े बनाने के लिए मैंने लिया है मेजिंग कप से एक कप चने का दाल। आप चाहे तो घर के कोई भी कप से भी ले सकते हैं। मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करके चार से पाँच घंटे के लिए एक बोल में दो ग्लास पानी के साथ भिगो के रख दिया है, क्योंकि चने के दाल थोड़ा सा टाइम लेता है और इसे पानी सोखने में, एब्जॉर्ब करने में। दाल को भिगोते हुए मुझे चार से पाँच घंटे हो गए हैं। मैंने सारे पानी को निकाल लिया है। सिर्फ दो से तीन चम्मच पानी इसके अंदर रख डालना है और डाल रही हूँ आठ से दस लहसुन के कलियां और दो से तीन हरी मिर्च। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और एक इंच अदरक का टुकड़ा, वन फोर्थ टीस्पून कलौंजी, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और नमक स्वाद के अकॉर्डिंग वन टीस्पून नमक के साथ मैं इस सभी दालों को इसके साथ मिक्सी में पीस लूँगी। पीसते हुए मैं मुझे बहुत बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा ही रखूंगी। इस तरह का टेक्सचर हो जाए देखने में। एक बोल में दाल को निकाल लिया है और डाल रही हूँ इसमें वन टीस्पून काला नमक और दो पिंच हींग और बारीक कटा एक मीडियम साइज का प्याज। डाला है हरा धनिया एक छोटी कटोरी, चार से पाँच चम्मच, और इस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने हींग जो डाला है बाद में डाला है, इसलिए कि हींग का फ्लेवर अच्छा लगता है और बाद में डालने से ये हींग का फ्लेवर बना रहेगा। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मैंने दाल में क्रिस्पीनेस बढ़ाने के लिए ना ही बेकिंग सोडा डाला है और ना ही कुछ और, और बहुत ही कम चीज़ों से ये बहुत ही टेस्टी बनेगा।
गैस को ऑन कर दिया है और डाल रही हूँ मैं मस्टर्ड ऑयल। फ्राई करने के लिए जितना चाहिए होगा। आप चाहे तो उसको सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के किया है। इसकी जगह आप रिफाइंड ऑयल से भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल से पकौड़े बनाने से ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। जैसे ही ऑयल हीट हो जाए, उसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम कर देना है और मीडियम टू लो ही इसका फ्लेम को रखना है। और एक से दो डालते हुए इसमें तीन, चार, पाँच भी आप डाल सकते हैं। और एक तरफ ब्राउन होने पर ही इसको टर्न करना है और फ्लेम को कभी थोड़ा सा कम करें, कभी थोड़ा सा ज़्यादा करें। तो इस तरह से क्रिस्पी बहुत ज़्यादा बनेंगे ये। आप देख ही सकते हैं ये कैसा एकदम बिल्कुल से कुरकुरे बने हैं। और इसी तरह मैं सभी को एक टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। टिश्यू पेपर पर निकाल से जो भी ऑयल होंगे ये ऑयल टिश्यू पेपर पे आ जाएँगे। चम्मच या हाथों की सहायता से इसे गोल गोल बनाते हुए हम ऑयल में डालेंगे और इस तरह से डालते हुए मैं सभी को बना लूँगी। अचानक से घर में मेहमान आ जाए और घर में सब्जी ना हो तो आप इस तरह से दाल के पकौड़े बनाकर आप खिला सकते हैं या दाल के पकौड़े के सब्जी भी बना सकते हैं। chane dal ke pakore की सब्जी भी बहुत अच्छी बनती है और ये बहुत टेस्टी लगती है। जब भी आपका मूड हो कुछ अलग खाने का तो आप इस तरह से बनाकर खा ही सकते हैं और अपने दोस्तों को भी खिला सकते हैं। गर्मा गर्म पकौड़े बनकर बिल्कुल तैयार है। शाम की स्नैक्स चाय के साथ खाएं। इस तरह बनाने पर आपकी बहुत तारीफ होने वाली है। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही कुरकुरे हैं ये दाल के पकौड़े। इतने क्रिस्पी होते हैं कि इसमें किसी बेकिंग सोडे की ज़रूरत नहीं होती और घर के सामानों से ये अच्छे से बन जाते हैं। तो इस तरह से एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। दाल के पकौड़े को हरी वाली चटनी और सॉस के साथ सर्व करें और खाएं। बहुत मज़ा आने वाला है। तो मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.